Hello everyone, good evening. जल्दी से आप लोग शेयर करिए, अपन स्टार्ट करेंगे दो मिनट के अंदर। एंड जब तक लोग जुड़ते हैं तब तक आप बता दीजिए स्टडीज़ कैसे चल रही है। श्यामा एंड मीरा, नोट्स बना रहे हैं आप लोग? बेसिकली आज के सेशन में हम ये टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। एक तो इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजी। अंकित, मैं बहुत अच्छा हूँ, आप भी अच्छे होंगे hopefully. Biology study, good evening. Sameer, very good evening. जल्दी जुड़ जाइए। Thank you Meera, आपने शेयर किया। H H M Y Z, hello, notes बना रहे हो, ठीक है, thank you. अच्छी चल रही है, ठीक है, thank you. सो आज हम कवर करने वाले हैं ये टॉपिक्स। एक तो इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजी बताई थी जिसके अंदर मैंने डिफरेंट टाइप के इवोल्यूशंस बताए थे, जैसे convergent evolution, divergent evolution, parallel evolution, co evolution, है ना, एक्स अडप्टेशन, प्री अडप्टेशन, ये सब। और natural selection and sexual selection है, ये टॉपिक्स अपन आज कवर करने वाले हैं। तो आप लोग रेडी रहिए क्वेश्चंस के साथ में। बस अभी अपन एक मिनट बाद स्टार्ट करेंगे, जुड़ जाएंगे लोग साथ में। Last kingdom, sir JRF qualified हैं सर, विदाउट रेट पीएचडी में एडमिशन कौन सी यूनिवर्सिटी से मिल सकता है सर? प्लीज़ एक लेक्चर पीएचडी पे लीजिए। मतलब बिना रेट के पीएचडी में एडमिशन क्यों चाहिए आपको? आराम से जब भी वैकेंसीज निकले अच्छी जगह से पीएचडी करिए। यूनिवर्सिटीज से बेटर तो रिसर्च लेबोरेटरीज होती हैं। CSIR की वेबसाइट के ऊपर ध्यान रखिए, वहाँ से पीएचडी करिए, बेटर रहेगा, है ना। जय श्री कृष्णा फैक्ट। ठीक है, चलिए अपन अब सेशन स्टार्ट करते हैं, डिले नहीं करेंगे ज़्यादा।
तो सबसे पहले हम CSIR के PYQs डिस्कस करेंगे। काफ़ी सारे PYQs हैं जो इन टॉपिक्स के ऊपर आए हैं। कल्पना, वेरी गुड इवनिंग। और उसके बाद हम GATE के एंड then अपन जो नए क्वेश्चंस फ्रेम करते हैं वो डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहला सवाल बहुत सिंपल सा है, बहुत पुराना सवाल है, आप इसका आंसर दीजिए, क्या आना चाहिए। The replica plate experiment of Lederberg. Good evening Parvinder. Fact CUET PG के लिए है क्या? ये CUET PG के लिए तो नहीं है। आप CSIR NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं या GATE की प्रिपरेशन कर रहे हैं या SET की प्रिपरेशन कर रहे हैं या आप कोई Assistant Professor की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। और साथ ही साथ अगर आप CUET भी कर रहे हैं तो आप देख लीजिए क्वेश्चंस इजी हैं, अच्छे हैं, वहाँ आपको हेल्प तो ज़रूर मिलेगी। ठीक है, फैक्ट टेस्ट। चलिए, तो रेप्लिका प्लेट एक्सपेरिमेंट क्या था, शायद आपको याद होगा कि एक पेट्री डिश के अंदर हमने बैक्टीरिया की कुछ कॉलोनी ली है और उन कॉलोनी के अंदर उन कॉलोनी की हमने रेप्लिका बनाई और दोनों प्लेट्स को अलग-अलग एंटीबायोटिक से ट्रीट किया और दोनों को अलग-अलग एंटीबायोटिक से जब ट्रीट करते हैं तो जैसे ये एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक ए से ट्रीट किया, इसको एंटीबायोटिक बी से ट्रीट किया, तो हमको पता चला कि पहली प्लेट में ये दो कॉलोनी सरवाइव कर रही हैं और लेट से दूसरी प्लेट के अंदर ये दो कॉलोनी सरवाइव कर रही हैं। इसका मतलब इनके पास में पहले से जीन है ऐसे जिनके कारण इन्होंने एंटीबायोटिक को रेजिस्ट किया है। तो ये किसका एग्जाम्पल है? Natural Selection का। तो ऑप्शन फर्स्ट है वो बिल्कुल सही ऑप्शन है। तो ये रहा पहला हमारा सवाल। दूसरा, antibiotic resistance among bacteria represent, again same same सा है। Very good evening all of you, MS good evening. बताइए एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट, आप ऐसे समझिए कि एक कॉलोनी है बैक्टीरिया की, हमने उसमें एंटीबायोटिक डाली कुछ बैक्टीरिया की डेथ हुई, कुछ बच गए, हमने थोड़ा उनको मौका दिया ग्रो करने का, हमने फिर से उसमें एंटीबायोटिक डाली, सेम, कुछ और मर गए, कुछ सरवाइव किए, हमने फिर उनको थोड़ा ग्रो करने का मौका दिया। ऐसा करते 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 हमने बहुत बार जब उन पे एंटीबायोटिक डाली तो फाइनली हमको एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बैक्टीरिया मिल गए, एक ऐसी कॉलोनी मिल गई जिसमें अब एंटीबायोटिक का कोई असर नहीं होगा। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ बताइए? Balancing selection, stabilizing selection, directional selection and disruptive selection. Kailashpati ji very good evening. Meera का आंसर थर्ड है, कॉन्सेप्ट का थर्ड है, अंकित का पांच बार थर्ड है। इतना ज़्यादा confidence Ankit, third third third, सबका थर्ड आ रहा है। तो अभी अपने को ये पता है ना कि बैलेंसिंग सिलेक्शन और स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन ये दोनों तो सेम है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकते, क्योंकि बैलेंसिंग सिलेक्शन अगर आंसर होगा तो स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन भी आंसर होगा, इसलिए ये तो दोनों हो नहीं सकते। डिसरप्टिव सिलेक्शन अलग चीज है और सही आंसर होगा option three directional selection. Mahendra Singh प्रणाम आपको भी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हुआ? Directional selection. ये बात हमने डीडीटी रेजिस्टेंट मॉस्किटोज के बारे में करी थी और अभी क्वेश्चन पूछ रहा है ये बैक्टीरिया के लिए, बट कॉन्सेप्ट दोनों के पीछे सेम ही है कि जब हम एक पर्टिकुलर प्रेशर अप्लाई करते हैं किसी पॉपुलेशन के ऊपर तो वो पॉपुलेशन किसी पर्टिकुलर एक डायरेक्शन के अंदर चेंज होती है, इसे हम कहते हैं डायरेक्शनल सिलेक्शन। सो ये एकदम इजी क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका जवाब दीजिएगा। बहुत इजी सवाल है, बट ऐसे समझिए कि हमारे आ, एक फॉर्मेलिटी है कि हमको सारे क्वेश्चंस लेने हैं, इसलिए मैंने सारे क्वेश्चंस ले लिए। बाकी इतने इजी हैं ये, इनको डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है। चलिए इसका जवाब दीजिए, क्या आएगा इसका आंसर? तब तक मैं भी पढ़ लेता हूं। Darwinian finches of three different beak size, large, intermediate and small. एक डार्विन फिंच है उसकी बीक साइज लार्ज है, एक जो है उसकी मीडियम है और एक जो है वो उसकी स्मॉल है। ये डिफरेंट साइज के जो सीड्स हैं उनके ऊपर फीड करती हैं विथ बाईमोडल डिस्ट्रीब्यूशन।
Under such condition natural selection will favour finches having beak size. तो कौन से टाइप की बीक साइज को ये फेवर करेंगी? बाईमोडल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है कि जो दो एक्सट्रीम्स होते हैं, एक सबसे ज्यादा और एक सबसे कम, उसे हम कहेंगे बाईमोडल, यानी कि टू एक्सट्रीम्स, टू एक्सट्रीम्स। तो इसमें कौन सा सिलेक्शन काम करना चाहिए? डिसरप्टिव सिलेक्शन। और डिसरप्टिव सिलेक्शन में लार्ज एंड स्मॉल दोनों टाइप की बीक साइज को फेवर किया जाएगा। यहाँ एक पॉपुलेशन है वो दो मीन पॉपुलेशन में बदल जाती है और दोनों मीन पॉपुलेशंस में यदि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन आया तो आप समझ सकते हैं कि अब दो नई स्पीसीज बन सकती है। ये स्पेशिएशन ऐसा स्पेशिएशन है जिससे कि अब दो स्पीसीज बन सकती है। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा लार्ज एंड स्मॉल। हाँ मीरा, बिल्कुल आपका सही है। अंकित क्या कहना चाह रहे हो आप? और लाइफ साइंस आपको भी प्रणाम भाई। बाई डायरेक्शनल और डिसरप्टिव सिलेक्शन करेक्ट आंसर है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फोर, इसका सही जवाब क्या आना चाहिए? Darwinian evolutionary fitness is measured in terms of, in terms of आएगा यहाँ पे, प्रिंटिंग मिस्टेक है सोर्स में, इन टर्म्स ऑफ। डार्विन की एवोल्यूशनरी फिटनेस को किस तरीके से मेजर किया जाता है? सर मैं ये प्रीवियस ट्वेंटी ईयर के पीवाईक्यू लगा रहा हूँ, पर ऐसा लग रहा है कि रिसेंट पेपर में बिल्कुल ही अलग तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो बड़ी प्रॉब्लम हो रही है। तो कॉन्सेप्ट लर्निंग आप थोड़ा इंतज़ार करिए, जब हम नए क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आज, तब आपको समझ में आएगा कि नए सवाल किस तरीके से बनते हैं। आज बहुत अच्छे अच्छे नए क्वेश्चन लेकर आया हूं मैं, लास्ट वाला पार्ट जरूर देखिएगा। अभी लाइव अगर आप कंटिन्यू रह सकते हो तो बहुत बढ़िया बात है, जस्ट इन केस अगर आप लाइव नहीं भी रह सकते तो बाद में आप नए फ्रेम किए हुए क्वेश्चंस को जरूर देखना, ठीक है। एकदम बढ़िया क्वेश्चन है जो आज के पैटर्न के अकॉर्डिंग है, आपको बहुत अच्छा लगेगा। बिल्कुल biology classes, reproductive biological study, reproductive success आएगा इसका answer option three. Very good evening Nisha. Ecology को अपडेट।
करवा दीजिए आपके भरोसे। इकोलॉजी अपडेटेड ही तो है, आप मेरे लेक्चर्स देखो तो सही और पुराने अपने नोट्स कंपेयर करो तो सही, अपडेटेड है। डार्विन के अकॉर्डिंग एवोल्यूशनरी फिटनेस जो होती है उसे हम रिप्रोडक्टिव सक्सेस के फॉर्म में कैलकुलेट करते हैं या मेजर करते हैं। तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है वो होगा हमारा रिप्रोडक्टिव सक्सेस। तो क्वेश्चन थ्री, क्वेश्चन फोर का सही आंसर है ऑप्शन थ्री, बिल्कुल। Question number five, formation of many species from one common ancestor. एक कॉमन एंसेस्टर है और इस कॉमन एंसेस्टर से वेरियस स्पीसीज का फॉर्मेशन हो रहा है, क्या कहा जाए इस प्रोसेस को बताइए। Hello Kartikeya, very good evening, very good evening Asha. तो बताइए इसका आंसर क्या आना चाहिए? Formation of various species from one common ancestor. So most of the students हैं उनके आंसर हैं वो वन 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 आ रहे हैं। मीरा ने डाइवर्जेंस दिया है जो ऑप्शन में नहीं है। Adaptive radiation, adaptive adaptive radiation, जब एक सोर्स पॉपुलेशन से डिफरेंट डायरेक्शंस के अंदर स्पेशिएशन होता है तो इसे हम कहते हैं adaptive radiation. Twinkle, very good evening. Nisha, ये sanctuary, national park, biosphere reserve, endangered species, इसके प्रोस्पेक्टिव्स ये आपको नेट से देखने होंगे। इसमें अपडेट कराने वाला मटेरियल नेट से ही मिल सकता है, गवर्नमेंट की साइट से मिल सकता है। चलो मैं करवा दूंगा ये, ठीक है। तो इस सवाल का सही जवाब भी क्या होगा हमारा? अडप्टिव रेडिएशन। अगले सवाल पे आते हैं। ऐसे टाइप का सिलेक्शन जो कि एक्सट्रीम्स को एलिमिनेट करता है। एक्सट्रीम्स का मतलब जिसमें सबसे ज्यादा करेक्टर होगा, जिसमें सबसे कम करेक्टर होगा, दोनों को एलिमिनेट करता है और इंटरमीडिएट को सेलेक्ट कर लेता है। इन that case यहां पर कौन सा ऑप्शन सही होगा? सर क्लैडिस्टिक में दो से ज्यादा स्पीसीज बन सकती है क्या? एक टाइम पर दो से ज्यादा स्पीसीज, अगर हम फाइलोजेनेटिक ट्री के कॉन्सेप्ट में बात करें जिसे पॉलीटॉमी कंडीशन कहते हैं, वो रेयर होती है। डायटोमी कंडीशन है वो ज़्यादा सही आंसर होता है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होना चाहिए आपके हिसाब से? मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स हैं इन्होंने थ्री ऑप्शन सेलेक्ट किया है। सो स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन होगा जहां पर दोनों के दोनों एक्सट्रीम्स को हटा दिया जाता है। और जैसे मीरा ने बताया यहाँ पे कि स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन में ओवर डोमिनेंस का कॉन्सेप्ट लागू होता है। करेक्ट आंसर होगा हमारा over dominance stabilizing selection. Next question, selection which operates against any direction and do not allow to disrupt the existing mean is termed as. चलिए इसका आंसर दीजिए। इफ पॉसिबल रिक्वेस्ट गूगल पर भी सर्च कर लेंगे, आप भी करवा दीजिए। ठीक है निशा, करवा देंगे। चलिए इसका जवाब दीजिए। सातवें सवाल का जवाब क्या होगा? अंकित, सातवें सवाल का जवाब देना है। ध्यान से लैंग्वेज पढ़ना सीखिए। जब कभी भी आप किसी भी टाइप की एग्जाम देते हैं जहां पर आपको ऑप्शनल टाइप के पेपर्स होते हैं, आप लैंग्वेज को थोड़ा थोड़ा करके पढ़ें, ब्रेक करके पढ़ें, आपको मीनिंग समझ में आएगा। हेलो पवन जी, क्या हालचाल? इस सवाल को थोड़ा सा पेशेंस के साथ में ब्रेक करके पढ़िए, आपको अपने आप समझ में आएगा क्या सवाल पूछना चाह रहा है। ध्यान से देख लीजिए। Selection which operates against any direction. हमको ये पता है कि यदि हम एक Natural Selection में पॉपुलेशन की बात करें तो हमारे पास पॉपुलेशन में इंटरमीडिएट्स का नंबर ज़्यादा होता है और जो दो एक्सट्रीम्स होते हैं उनका नंबर कंपैरेटिवली कम होता है। अब सवाल ये कह रहा है कि ऑपरेट्स अगेंस्ट एनी डायरेक्शन। अगर जीनोटाइप वाइज बात करें तो एक डायरेक्शन ये है और एक डायरेक्शन ये है। इसका मतलब एक डायरेक्शन है वो कैपिटल ए कैपिटल ए है और दूसरी डायरेक्शन है वो स्मॉल ए स्मॉल ए है, और सिलेक्शन इन दोनों के अगेंस्ट में लग रहा है। और do not allow to disrupt the existing mean, यानी कि जो ये मीन है, एवरेज है, इसको डिसरप्ट नहीं करता है। इसका मतलब ये सिलेक्शन इसी मीन को फेवर कर रहा है, सिलेक्शन इसे डिसरप्ट नहीं कर रहा है। तो ये कौन सा सिलेक्शन होना चाहिए? Correct answer would be stabilizing selection, not first and not fourth.
बैलेंसिंग सिलेक्शन और स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, इन दोनों के अंदर लैंग्वेज का डिफरेंस रहेगा। जिन लोगों ने फोर्थ ऑप्शन दिया है वो आराम से सुन ले। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने बात करी थी कि जहां बात मल्टीपल एलील्स की आती है वहां आपको बैलेंसिंग सिलेक्शन आंसर देना है। यहां आपको सिंपल क्या बोला है वो समझिए। एक पॉपुलेशन के अंदर जो एक्सट्रीम्स हैं उनके अगेंस्ट में सिलेक्शन हो रहा है और करेक्टर का जो मीन वैल्यू चल रहा है उसी मीन वैल्यू को फेवर किया जा रहा है, तो ये सिलेक्शन स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन हुआ। उस मीन वैल्यू को डिसरप्ट नहीं किया गया है, उसे वहीं पे स्टेबल किया गया है। बैलेंसिंग सिलेक्शन आंसर नहीं आएगा, मल्टीपल एलील की बात नहीं की जा रही है। अगर यहाँ मल्टीपल एलील की बात की जा रही होती तो हमारा आंसर फोर्थ आता। वेरी गुड इवनिंग अंकिता। तो आंसर क्या आएगा? स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। आगे ध्यान रखिएगा क्या पूछना चाह रहा है। हाँ बिल्कुल अंकित, दो हो जाएगा। ठीक है, लेक्चर जब मैंने लास्ट ये लिया था टाइप्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, तो स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन के बाद मैंने बैलेंसिंग सिलेक्शन को अलग से लेकर के एक्सप्लेन किया था कि जब बात एलील्स की आती है तो आपको बैलेंसिंग सिलेक्शन पे डेफिनेटली जाना है। चलिए अगले सवाल के ऊपर आते हैं। हमारा सवाल नंबर आठ। Very good evening Kanchan. Question number आठ का क्या सवाल का जवाब बताइए क्या होगा। A person heterozygous for sickle cell anaemia, उसको है advantage for both malaria and sickle cell anaemia. तो अब इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है, इसमें तो कुछ भी नहीं सोचना है। सेकेंड आंसर हेट्रोजाइगोट एडवांटेज, इसका मतलब ये हुआ कि ओवर डोमिनेंस की यहां पे बात कर ली गई है, ओवर डोमिनेंस हो गया ये। जब हीमोग्लोबिन की नॉर्मल चेन एंड हीमोग्लोबिन की म्यूटेंट चेन बनती है तो ऐसे इंसानों को ना तो होता है मलेरिया ना होता है सिकल सेल एनीमिया। तो ये हो गया हेट्रोजाइगोट एडवांटेज। देखो बहुत इजी सा सवाल था, इसमें मतलब इतना डिस्कस करने लायक कुछ है नहीं, सो मैं इसको यहीं पे रोक देता हूं। अगले सवाल पे आते हैं, इसे ध्यान से पढ़िए।
Self cross between capital A small a results in three types of genotypes in F1 progenies. The force of evolution preserving either capital A capital A or small a small a is, बताइए। कह रहे हैं कि कैपिटल ए स्मॉल ए में जब सेल्फ क्रॉस हुआ तो तीन तरीके के जीनोटाइप बने, capital A capital A, capital A small a, capital A small a, small a small a. अब जो फोर्स ऑफ एवोल्यूशन है वो प्रिजर्व कर रहा है कैपिटल ए कैपिटल ए और small a small a. Capital A small a को तो बिल्कुल प्रिजर्व नहीं कर रहे, बिल्कुल ना। तो ये सिलेक्शन कौन सा होगा? अच्छा, जवाब देना चालू कर दिया। अगेन एक बार इसके ऊपर सोच लें कौन सा आंसर आना चाहिए। थ्री और फोर, थ्री और फोर, थ्री और फोर। रियाज ने डायरेक्शनल दिया है, निशा गुप्ता ने बड़ा कॉन्फिडेंटली फोर्थ ऑप्शन दिया है और बहुत कॉन्फिडेंटली इन्होंने गलत आंसर दिया है, डिसरप्टिव सिलेक्शन। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, यहां लिखा है कि evolutionary force capital A capital A को प्रिजर्व करेगा और स्मॉल ए स्मॉल ए को भी प्रिजर्व करेगा। इसका मतलब ये है कि इन चारों में से ये भी अभी प्रेजेंट है, ये भी अभी प्रेजेंट है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जब कैपिटल ए स्मॉल ए ने सेल्फिंग करी तो एफ वन के अंदर ये तीन जीनोटाइप आ गए, और जब ये तीनों जीनोटाइप आ चुके हैं, प्रेजेंट है, तो इसको भी फेवर किया गया, इसको भी फेवर किया गया। साफ साफ कहा है इसको तो बिल्कुल फेवर नहीं किया। अगर ये डायरेक्शनल सिलेक्शन होता तो सिर्फ एक ऑप्शन आता कि कैपिटल ए कैपिटल ए, या फिर आता है स्मॉल ए स्मॉल ए। यहां पर बात हो रही है हमारी किसकी? आ, दोनों की। क्यों? क्योंकि दोनों को प्रिजर्व किया गया है, तो करेक्ट आंसर डिसरप्टिव जाएगा इसका। ठीक है, ऐड आ गया, स्किप कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर टेन।
क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है? If the two extreme morphological forms are favored against heterozygous. वापस से बहुत सिंपल सा सवाल पूछ लिया है। अगर दो एक्सट्रीम्स हैं, जो मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म्स हैं एक्सट्रीम्स की, उनको फेवर किया जा रहा है against heterozygotes, such a selection is termed as, क्या आएगा इसका आंसर? डिसरप्टिव सिलेक्शन। बिल्कुल सही बात है, इसमें तो बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है हमको। चलिए इसमें डिस्कस भी कुछ नहीं करना है, नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। ये बताइए, natural selection against extreme phenotype is termed. Natural selection जो एक्सट्रीम फिनोटाइप के अगेंस्ट में है, इसे क्या कहेंगे? जल्दी से आंसर दे दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि इसको भी डिस्कस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हमें। सर कितनी यूनिट करनी इनफ होगी CSIR के लिए? मेरे प्रीवियसली परसेंटाइल आ रही है कुछ अटेम्प्ट्स में। शिवानी, आप कम से कम नौ यूनिट बहुत अच्छे से करके जाएं और बाकी यूनिट्स में भी कुछ सेलेक्टिव टॉपिक्स करके जाएं, आपको बेनिफिट होगा। पार्ट ए के ऊपर जरूर जरूर ध्यान रखें। तो ऑप्शन फोर होगा, बहुत सिंपल सा सवाल है, इसमें कुछ भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन है, बिल्कुल ठीक है, पिछले का स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। सवाल नंबर बारह, इसका आंसर क्या होना चाहिए? Phenotype A has selective advantage over B, B has selective advantage over C, and C has selective advantage over A. The condition is like paper, scissor, rock. Under such condition in nature. देखो ये बहुत अच्छा सवाल है, मतलब बहुत लॉजिकल सवाल है। कॉन्सेप्ट लर्निंग, आप तो 20 साल के पीवाईक्यू सॉल्व कर रहे हो और 20 सालों के पीवाईक्यू के अंदर आपको ये सवाल भी मिला होगा। बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए? बहुत इजी है। फर्स्ट, ये कह रहा है कि A is better than B, B is better than C and C is better than A. ये तो वही बात हो गई कि एक कंडीशन के अंदर ए बेटर है, एक कंडीशन में बी बेटर है, एक कंडीशन में सी बेटर है। ऐसा तब होता है जब साइक्लिक सिलेक्शन या फ्लक्चुएटिंग सिलेक्शन होता है। रेनी सीजन में एक जीनोटाइप बेटर है, ड्राई सीजन के अंदर एक जीनोटाइप बेटर है और इंटरमीडिएट सीजन के अंदर एक जीनोटाइप बेटर है। तो जब अलग-अलग सीजन्स के अंदर अलग-अलग जीनोटाइप बेटर होंगे तो नेचर क्या करेगी, सीजन के अकॉर्डिंग हर बार एक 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 जीनोटाइप को सेलेक्ट कर लेगी, तो all phenotypes would be selected. Correct answer होगा ऑप्शन 1। ये पेपर सीजर रॉक वाला आपको एक गेम होता है, ध्यान हो तो कुछ इस तरीके का देखिए, सबका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, ये गेम होता है ना जिसके अंदर दो लोग खेलते रहते हैं। अब इस गेम का रूल क्या है, सिंपल सा, कि जब अपन ऐसा साइन बनाते हैं तो इसको अपन बोलते हैं सीजर। सीजर के सामने यदि पेपर आ जाता है तो सीजर है वो पेपर को कट कर सकती है, मतलब ये वाला साइन होगा वो विनर होगा। अगर हम इस तरीके का साइन बनाते हैं, ये रॉक है, पेपर जो होती है वो रॉक को कवर कर सकती है, तो दो लोगों में से जिसने ऐसा साइन बनाया है वो विनर होगा। और अगर ऐसा साइन बन जाता है तो सीजर है और रॉक है, रॉक सीजर को तोड़ सकती है, तो ये वाला निशान होगा, मतलब ये विनर होगा। तो एक कंडीशन में एक जना विनर है, दूसरी में दूसरा, तीसरी में तीसरा, इसलिए ये सभी का सिलेक्शन हो जाएगा, सारा मेंटेन रहेगा वहां पे according to environment selection of phenotype. बिल्कुल ठीक है रियाज। चलिए अगले सवाल पे आते हैं, question number 13, under which condition of natural selection no allele would be lost. देखो अब एलील वाला एग्जाम्पल आ गया, कोई सा भी एलील है वो लॉस्ट नहीं होगा पॉपुलेशन से। क्या आंसर आएगा इसका? इसका जवाब दीजिए। आप लोग जो है वो टेलीग्राम चैनल भी, ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर भी डिस्कशन चलता है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप वहां डिस्कस कर सकते हैं। वहां बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं जो आपको मदद करते हैं, आपको क्वेश्चन एक्सप्लेन करते हैं और अगर आपका कोई भी डाउट आप वहाँ डाल सकते हैं, ध्यान रखें। आज से प्रिपरेशन स्टार्ट करें तो योगेश वत्स, अभी आप M. Sc. फर्स्ट ईयर में हैं, आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि आपको कौन सा टारगेट करना चाहिए ना। एक ढंग के तरीके से अच्छे से प्रिपरेशन स्टार्ट करके देखो, आपको आपके सवाल का जवाब खुद ब खुद मिलेगा। ओके, तो under which condition of natural selection कोई सा भी एलील है वो लॉस्ट नहीं होगा। ज्यादातर लोग थर्ड आंसर दे रहे हैं, तो थर्ड के अंदर हेटेरोजाइगोट्स आर फेवर्ड, इसका मतलब कैपिटल ए को भी सेलेक्ट किया जाएगा, स्मॉल ए को भी सेलेक्ट किया जाएगा। जब दोनों को सेलेक्ट किया जाएगा तो ये सही जवाब है हमारा थर्ड ऑप्शन, बिल्कुल ठीक है। अगले सवाल पे आते हैं। ये बड़ा अच्छा सवाल है, इस तरीके के सवाल में आप खास ध्यान रखें। ये सवाल कैसे सॉल्व करते हैं मैंने आपको ये सिखाया है, तो आप तो इस सवाल को अच्छे से पढ़ें। और इस सवाल में सिर्फ एक ऐसी चीज है जिसके ऊपर आपको ध्यान देना है, आपका आंसर खुद ब खुद निकलेगा। इसको सोचिए आराम से क्या पूछना चाहता है। वेरी गुड इवनिंग छोटे लाल जी। आप लोग अगर M. Sc. में पढ़ रहे हैं या फिर आप पढ़ा रहे हैं तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से। आपको पता ही है कि इस चैनल के ऊपर कंटेंट कैसा है, आप उन स्टूडेंट्स को शेयर कर दीजिए प्लीज़। रीजन बस इतना सा है कि सही कंटेंट पहुंच जाए उन तक, बाकी उनकी मर्जी है वो देखना चाहे ना देखना चाहे, कोई इशू नहीं है। एक बार आप उन लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करें। अगर आप में से कोई भी कॉलेज में पढ़ा रहा है या पढ़ रहा है, चाहे B. Sc. के बच्चे हों चाहे M. Sc. के बच्चे हों, उनको सही चीज़ मिल जाए, ठीक है। चलिए, तो आप मुझे ये बताइए, जो फोर्थ आंसर दे रहे हैं वो लोगों ने कौन सी चीज़ के ऊपर ध्यान दिया? एक तो दे रखा है मीन वैल्यू, एक दे रखा है स्टैंडर्ड डेविएशन बॉडी साइज के लिए, किस पे ध्यान दिया है? आप फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, एलिजिबल, आपका दो साल के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, आप एलिजिबल हैं।
कोई बात नहीं छोटे लाल जी, अब आपको पता चल गया हम ऑनलाइन भी आते हैं। हाँ, तो इसमें क्या ध्यान देना है, मीन के ऊपर। अगर आपको इस क्वेश्चन को या ऐसे ही क्वेश्चंस आगे और भी एक दो उनको सॉल्व करना है तो आपको केवल और केवल मीन वैल्यू पे ध्यान देना है। क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि ड्रोसोफिला की पॉपुलेशन के अंदर मीन वैल्यू है वो 8.5 है, स्टैंडर्ड डेविएशन है वो 2.2 है। आपको स्टैंडर्ड डेविएशन पे बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, मीन वैल्यू के ऊपर ध्यान देना है। फिर कह रहे हैं कि under natural selection over many generations जो म्यू था बॉडी साइज का वो आज भी कितना है, 8.5 का 8.5 है। मतलब जितना पहले था उतना का उतना अभी भी है। तो ये हो गया हमारा स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, और स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन है तो आंसर आएगा इसका 4। सही है, समझ में आया होगा आपको। मीन वैल्यू पे ध्यान देखिए, सेम टू सेम वापस से एक सवाल है वैसा ही, आप इसको भी ध्यान से पढ़ें और इसमें भी आप बताएं कि कौन सा वाला आंसर होना चाहिए। आराम से इसको भी देखते रहें। हमारे टाइम M. Sc. क्लास के समय में कोई नहीं था बताने वाला, तो प्लीज़ अब आप तो बता दीजिए, आप तो हैं बताने वाले। मीन वैल्यू सही है, A S M R. Sir I am confused in option of question number 13, why we can't select option B there. मैं बाद में देखता हूँ एक बार 13 वाला, 13 वाला बाद में देखता हूँ मैं, ठीक है। Question number 13, why we can't select option B. Thank you so much Shahu B D S, share करेंगे आप उसके लिए। चलिए आप इसमें ध्यान दीजिए, ये सवाल का जवाब क्या आना चाहिए अपना। The body weight of adult female of a strain of Drosophila is 1.8, जिसमें प्लस माइनस 0.45 है, मीन प्लस स्टैंडर्ड डेविएशन। इसका मतलब जो मीन वैल्यू है वो मीन वैल्यू कितनी है, 1.8। स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है आपको 0.45, जिसके ऊपर आपको ध्यान कतई नहीं देना है, ठीक है, इसके ऊपर तो बिल्कुल आप ध्यान नहीं देंगे। अब लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंट में each of the three group of strain was subjected to different type of selection pressure. इन तीनों पे सिलेक्शन प्रेशर हुआ। ग्रुप ए है उसका बॉडी वेट है वो अभी भी ऑन एन एवरेज इतना रहा, पहले भी इतना था अभी भी इतना है। इसका मतलब यहां पर हो गया है स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, ये हुआ स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि बॉडी वेट है वो बाई मॉडल हो गया, मतलब दो तरीके का हो गया, एक बहुत कम हो गया, एक बहुत ज्यादा हो गया। इसका मतलब ये हो गया डिसरप्टिव सिलेक्शन। डिसरप्टिव सिलेक्शन हो गया, हमको एक ही पॉपुलेशन में दो एवरेज मिलने लग गए। इसका मतलब एक पॉपुलेशन जो है वो दो मीन पॉपुलेशन में डिसरप्ट हो गई है। तीसरा कह रहा है कि बॉडी वेट डिस्ट्रीब्यूशन है वो बढ़ गया और जीरो सॉरी टू पॉइंट टू हो गया, वन पॉइंट एट से बढ़ करके। तो यहां पर है वो डायरेक्शनल सिलेक्शन काम कर रहा है एकदम से। तो ये समझ में आया आप लोगों को कहां पर कौन सा ऑप्शन थर्ड है वो बिल्कुल सही होगा। जिन लोगों ने ये क्वेश्चन कर लिया है आप मान के चले कि ऐसे सवाल आगे आ सकते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अभी हमारे पास में छब्बीस क्वेश्चन है जो कि पीवाईक्यूज हैं। उसके बाद में हम बहुत अच्छे अच्छे नए फ्रेम किए हुए क्वेश्चन लेकर के आएंगे। इसका सवाल का सही जवाब दीजिए, क्या आना चाहिए। In a population, individuals having heterozygous phenotype are more favored than homozygous dominant, which are more favored than homozygote recessive. क्या कहना चाहते हैं? ये कह रहा है कि कैपिटल ए स्मॉल ए ज्यादा फेवर किए जाते हैं as compare to capital A capital A, और कैपिटल ए कैपिटल ए ज्यादा फेवर किए जाते हैं स्मॉल ए स्मॉल ए, मतलब सबसे ज्यादा इनको फेवर कर रहे हैं। तो बताइए क्या होगा। हेलो सर, थैंक यू, मैं आपकी क्लास करती थी यूट्यूब पे, मेरा पीएचडी में एडमिशन हो गया, कॉन्ग्रेचुलेशन। पीएटी के थ्रू। सर मेरा बॉटनी बैकग्राउंड है, मुझे इकोलॉजी में रिसर्च करना है, कोई टॉपिक बता दीजिए। कहाँ पर कर रहे हैं आप पीएचडी, पहले आप मुझे वो बताइए। और इकोलॉजी के ऊपर तो बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक सजेस्ट कर सकता हूँ मैं आपको, पहले आप मुझे बताइए आप कहाँ से पीएचडी कर रहे हैं। हाँ चलिए बताइए इसका आंसर क्या आएगा। छोटे लाल ने फोर दिया है, बाकी सब थ्री दे रहे हैं, तो या तो छोटे लाल सही है या बाकी सब सही हैं। अमीगो ने फर्स्ट दिया है, तो हमारे पास में तीन आंसर आ गए हैं एक ही सवाल के, जो शायद पॉसिबल नहीं है। Both allele would remain in the population, तो इसका आंसर क्या आना चाहिए? थ्री आना चाहिए कि वन आना चाहिए कि फोर आना चाहिए? बिहार से कर रहे हैं, बिहार में कहाँ से, मतलब कौन सी यूनिवर्सिटी है आपकी या रिसर्च लेबोरेटरी है?
पी ए टी कोई टेस्ट होगा शायद। ऑप्शन थ्री, जब दोनों एलील्स को फेवर किया जा रहा है तो ये हो गया बैलेंसिंग सिलेक्शन का एग्जाम्पल। विशाल गुप्ता बिल्कुल ठीक है, है ना। तो correct answer would be option three. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपने। दोनों एलील रहेंगे, बिल्कुल रहेंगे। Question number 17, if natural selection favours an average phenotype by selecting against extreme under such condition. देखो एक ही एक, एक ही एक, एक ही एक आ रहा है। शम्स अली, आप अगर इकोलॉजी के अंदर स्टडी करना चाह रहे हैं तो आप एक तो लोकल इकोसिस्टम के ऊपर काम कर सकते हैं ताकि आपका काम भी छोटा हो जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाने नहीं पड़ेंगे। देन उसके बाद में आप कीस्टोन स्पीसीज अगर उस एरिया की कुछ है तो आप उसके ऊपर काम कर सकते हैं। देन उसके बाद में कोई अगर मान लीजिए बेटर प्रीडेटर है जिसको कंजर्व किया जा सकता है, क्योंकि प्रीडेटर को कंजर्व करोगे तो बायोडाइवर्सिटी मेंटेन रहेगी, उसका आप काम कर सकते हो। कोई कम्युनिटी स्टडी कर सकते हो आप वहाँ पे। बस इकोलॉजी के अंदर तो ये हो सकता है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा बोथ वाला, इसमें तो कुछ ज़्यादा सोचने वोचने वाली बात नहीं है। अठारह नंबर सवाल देखो, तब तक मैं छोटे लाल जी का पढ़ लेता हूँ मैसेज क्या है। सर एक चीज़ और बता दीजिए, जूलॉजी से मेरा M. Sc. है, स्पेशलाइजेशन फिशरीज के अंदर है, तो मैं आईसीआर का फॉर्म भर सकता हूँ? हाँ बिल्कुल भर सकते हो आप आईसीआर का फॉर्म, और फिश फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री, हाँ बिल्कुल भर सकते हो, आपका तो मोस्ट वेलकम है आईसीआर के अंदर, बहुत बेनिफिट मिलेगा आपको, आप भरिए। इसका आंसर भी फर्स्ट आ रहा है क्या? Selection in which two extreme phenotypes leave more offsprings than intermediate. Selection जो दोनों एक्सट्रीम फिनोटाइप्स में ज्यादा progenies than intermediate, option two आएगा, बाई डायरेक्शनल आएगा, बिल्कुल सही बात है। मतलब ये तो सवाल बहुत बच्चों वाले से हो रहे हैं, क्योंकि जिस लेवल का आपने पढ़ लिया है तो उस हिसाब से तो बहुत सिंपल सिंपल से सवाल है, ठीक है। चलिए एक ये सवाल आया है फेब 2022 में इवनिंग शिफ्ट के अंदर सिलेक्शन के ऊपर, इसका क्या जवाब होना चाहिए? Select the correct option that describes the above graph. Graph मैंने नीचे बना दिया तो बिलो ग्राफ समझ लीजिए आप। Reading regarding the length of birds bill, birds की जो बीक साइज है उस बीक साइज के बेसिस पे आपको ये बताना है कि ये मान लीजिए कोई साइज दे रखी है मिलीमीटर के अंदर या सेंटीमीटर के अंदर, एक सेंटीमीटर वाले बर्ड बिल्कुल नहीं है पॉपुलेशन में, दो वाले भी नहीं है, तीन वाले भी नहीं है, चार वाले भी नहीं है। पाँच सेंटीमीटर जिनकी बीक साइज है, ऐसे बर्ड्स का नंबर कुछ दस से कम है। छह सेंटीमीटर जिनकी बीक साइज है उनका नंबर थोड़ा ज्यादा है। जिनकी बीक साइज नाइन सेंटीमीटर है वो पॉपुलेशन में सबसे ज्यादा है, नंबर ऑफ बर्ड्स उस पॉपुलेशन में सबसे ज्यादा है। मतलब जो सबसे लंबी बर्ड बीक साइज है उसी को फेवर कर रहा है सिलेक्शन। तो क्या आंसर आना चाहिए इसका? Directional selection. Next question, चलिए वापस से एक छोटा सा सवाल है जिसको शायद पूरा पढ़ने की भी जरूरत नहीं है और आप आंसर दे देंगे इसका मेरे ख्याल से। क्या होगा इसका सही जवाब बताइए। अफ्रीका के अंदर AS represent a carrier of sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia है। अब मुझे नहीं लगता कि हमें ये सवाल भी पढ़ने की आवश्यकता है। क्या आना चाहिए इसका answer? Vishal, Meera, Ram, Parvinder, concept learning, Anandita, amigo, Pradeep, सबका आंसर टू आ रहा है। तो इसका मतलब सही है, एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है इसको। हेट्रोजाइगोट एडवांटेज होगा, जो कैरियर होंगे हीमोग्लोबिन के लिए, हीमोग्लोबिन के सिकल सेल एनीमिया म्यूटेंट के लिए, वो अच्छे रहेंगे, बेटर रहेंगे, ना उनको मलेरिया होगा ना उनको सिकल सेल एनीमिया होगा। तो correct answer would be option two. Next question, pre industrial period in England, यानी कि ये हो गया हमारे पास में डार्विन का डायरेक्शनल सिलेक्शन का एग्जाम्पल। कहना क्या चाहते हैं ये वो देखिए। और अब थोड़ी देर में हम अपने नए क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस करने वाले हैं, तो आप बिल्कुल से रेडी रहिए। ये कह रहे हैं कि during industrial revolution many lichens died out of the tree became blackened by soot from factories. तो डार्क कलर्ड के मोथ हैं वो ज्यादा हो गए, ऐसा क्यों हुआ? जब इंडस्ट्रियल मेलानिज्म नहीं हुआ था, एनवायरनमेंट एकदम साफ क्लीन रहता था, तो डार्क मोथ कम दिखते थे। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, पॉल्यूशन बढ़ा, लाइकेन की डेथ हुई, बैकग्राउंड ब्लैक हो गया, तो जो लाइट कलर के मोथ हैं वो ज्यादा दिखने लग गए। और अब लाइट कलर के मोथ ज्यादा दिखने लग गए तो प्रीडेटर उन्हीं के ऊपर अटैक करता है, उनका नंबर कम हो जाता है। सही आंसर क्या होगा? नेचुरल सिलेक्शन ने डार्क कलर के मोथ को फेवर किया which were initially present in fewer number, जो स्टार्टिंग में कम थे। तो ये हुआ हमारा आंसर ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा पढ़िए इसको, बड़ा फेमस सा सवाल है, आपको समझ में आएगा। राम आप भी तो यहां हैं। Nature favour black peppered moth camouflage with background. चलिए इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। आप साइमल्टेनियसली यदि दो दो चैनल के ऊपर देख रहे हैं तो ये तो आपका पोटेंशियल है, अच्छी बात है। इस सवाल का जवाब दीजिए। ये क्वेश्चन नहीं समझ आया, अभी समझाते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इजी है और ए एस एम आर ने तो आंसर भी दे दिया। तो सवाल पढ़ते हैं। सवाल कह रहा है कि एक मोथ स्पीसीज है, occurs as two distinct morphs based on wing color, pale and dark. एक मोथ स्पीसीज है, उस मोथ स्पीसीज में दो कलर के इंसेक्ट्स हैं, एक तो है light colour, pale colour light, और एक है डार्क कलर, ठीक है। In the forest there are trees with dark coloured trunks as well as those with light coloured trunks. यानी कि फॉरेस्ट में ऐसे पेड़ हैं जिनका कलर लाइट है और ऐसे भी पेड़ हैं जिनका कलर डार्क है। इसका मतलब यह हो गया कि जो लाइट कलर के इंसेक्ट हैं उनको छिपने के लिए बैकग्राउंड मिल रहा है और जो डार्क कलर के हैं उनको भी छिपने के लिए बैकग्राउंड मिल रहा है। दोनों टाइप के इंसेक्ट्स को छिपने के लिए बैकग्राउंड मिल रहा है। आगे पढ़ते हैं। And the moths can rest on either tree. Birds capture the resting moth and eat. दोनों टाइप के इंसेक्ट्स के लिए छिपने की जगह है, फिर भी दोनों टाइप के इंसेक्ट्स को बर्ड कैप्चर कर रहा है। तो यहीं से सवाल का जवाब आ गया कि बर्ड जो है वो विंग कलर के अलावा किसी और तरीके से उन्हें डिटेक्ट कर रहा है। आगे बढ़ते हैं। In a field experiment, the proportion of dark and pale moths captured from dark and light trunk was recorded. क्या रिकॉर्ड किया कि जो डार्क ट्री है उसके ऊपर 45 इंसेक्ट्स हैं और जो पेल ट्री है उसके ऊपर, मतलब सॉरी, जो डार्क ट्री है उस पे 45 इंसेक्ट बैठे हैं और उसी के ऊपर 55 भी इंसेक्ट बैठे हैं। आप सोचो, ट्री तो है डार्क और उसके ऊपर 55 लाइट कलर के इंसेक्ट बैठे हैं, वो तो इजीली विजिबल है, वो तो उल्टा कम होने चाहिए। एक सपोज करिए कि ब्लैक बैकग्राउंड है और उस ब्लैक बैकग्राउंड के ऊपर 45 ब्लैक इंसेक्ट है लेकिन 55 व्हाइट इंसेक्ट है, तो ब्लैक बैकग्राउंड पे तो 55 व्हाइट इंसेक्ट ज्यादा अच्छे से दिखाई देंगे, तो वो तो ज्यादा मारे जाने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। इसी तरीके से देखो, जो व्हाइट कलर का ट्री है उस व्हाइट कलर के ट्री के ऊपर 48 डार्क इंसेक्ट बैठे हुए हैं जो कि इजीली विजिबल है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि बर्ड्स हैं वो किसी और तरीके से उनको कैप्चर कर रहे हैं, वरना ऐसा सिनेरियो देखने को नहीं मिलता। Very good evening Neha Kaushal ji, ठीक है, तो फोर्थ आंसर होगा। अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, क्या आना चाहिए इसका जवाब। In spite of two fold cost, sexual reproduction is the most dominant mode of reproduction among the living organism. Two fold cost का मतलब हो गया कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कई कॉस्ट हैं, जैसे 50% डीएनए आगे पास नहीं हो सकता, चाहे कुछ भी हो जाए 50% डीएनए है वो तो आगे पास नहीं होगा। फिर भी नेचर में मैक्सिमम स्पीसीज सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करती है। तो हमें यह बताना है कि which of the following reason might account for this, कौन सा रीजन हो सकता है इसके लिए कि ज्यादातर स्पीसीज है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को ही फेवर कर रही हैं। मीरा का आंसर आया है 4। ये शायद अपन ने पढ़ा भी था कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के क्या बेनिफिट हैं। Sexual reproduction generate genetic heterogeneity through recombination, true, ये फायदा है।
Sexual reproduction helps in purging deleterious mutations, ये भी सही बात है। Sexual reproduction evolve to stay evolutionarily ahead of fast evolution, evolving, uh, fast evolving internal parasites, मतलब इवोल्यूशन की रेट बढ़ाता है। तो सारे ही ऑप्शन मेरे को सही लग रहे हैं, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन 4, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप। अब आगे बात करते हैं, Which of the following statement is true for positive frequency dependent selection? Frequency dependent selection का मतलब होता है कि नेचर में जितना जीनोटाइप का नंबर होगा उस पे डिपेंड करेगा कि उन्हें फायदा होगा या नुकसान। कई बार ऐसा होगा कि ज्यादा नंबर होने से नुकसान होगा, इसे हम कहेंगे नेगेटिव फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट सिलेक्शन। कई बार ऐसा होगा कि ज्यादा नंबर होने से फायदा होगा, इसे हम कहेंगे पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट सिलेक्शन। तो अब यहां पे पॉजिटिव के लिए पूछा है, क्या कहेंगे आप कि fitness of genotype increase as it becomes more common. जैसे जैसे कोई जीनोटाइप ज्यादा कॉमन होता चला जाएगा वैसे वैसे उसकी फिटनेस बढ़ती चली जाएगी। तो correct answer would be option 2, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वापस से बहुत एकदम सीधा सा आया, अनिंदिता गाजी पहला आंसर नहीं होगा उसका, sorry. Examples of antibiotic resistance. अब जहां एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस देखा वहीं दिमाग लगा लीजिए कि डायरेक्शनल सिलेक्शन का एग्जांपल हो गया ये तो। Resistance highlight important feature of natural selection. Which of the following statement is not true? False statement पूछा है, फॉल्स स्टेटमेंट। तो फॉल्स स्टेटमेंट कौन सा आएगा? Evolution by natural selection is progressive, it makes individual better. Evolution individuals को बेटर बनाता है या इवोल्यूशन बेटर इंडिविजुअल्स को सर्वाइव करने का चांस देता है? ऑप्शन 1 मेरे को थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है। Evolution never produce better individuals और evolution never produce perfect individuals, ये गलत है। कहां आंसर दे रहे हो अमीगो एंड परमिंदर?
Natural selection variations नहीं लाता। पढ़ लेते हैं। Natural selection acts on individual but it is population that change with time. बिल्कुल सही बात है ये तो, ये बहुत छोटी सी बेसिक सी बात कही है कि नेचुरल सिलेक्शन हर इंडिविजुअल के ऊपर अप्लाई होता है, पर अल्टीमेटली जब फाइनली जो कम फिट है वो एलिमिनेट हो जाते हैं और ज्यादा फिट बच जाते हैं तो हम कहते हैं पॉपुलेशन सेलेक्ट हो गई है। तो पॉपुलेशन टाइम के साथ चेंज होती है, बेटर इंडिविजुअल को सेलेक्ट करता है। Option three, natural selection does not cause genetic change in individual. Natural selection individual में जेनेटिक चेंज नहीं करेगा। आप बात को ऐसे समझो कि जैसे कोई पॉपुलेशन के अंदर capital A capital A capital A small A और स्मॉल ए स्मॉल ए है, ये तीन जीनोटाइप है। मान लो सिकल सेल एनीमिया वाला केस है ये, ठीक है। नेचर इनको सेलेक्ट कर रही है तो इनके जीनोटाइप को थोड़ी ना चेंज किया है, नेचर ने इनको एलिमिनेट कर दिया तो नेचर ने इनके जीनोटाइप को थोड़ी ना चेंज किया है। नेचर जब इंडिविजुअल्स को सेलेक्ट करेगी, फिर वो इंडिविजुअल आपस में मैटिंग करेंगे तो पॉपुलेशन में जेनेटिक फ्रीक्वेंसी चेंज होगी, एलील फ्रीक्वेंसी चेंज होगी, उसके साथ साथ जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी चेंज होगी। नेचुरल सिलेक्शन खुद थोड़ी ना जीन बदल देगा। तो ये आंसर तो बिल्कुल सही है, it does not change genotype in individual. Natural selection act on phenotype, ठीक है, फिनोटाइप के ऊपर भी एक्ट कर सकता है। ऐसे कई केस हैं, जैसे कि जो इंडस्ट्रियल मेलानिज्म वाला है, किसी के पास में डार्क कलर है, किसी के पास में लाइट कलर है, तो कभी तो डार्क कलर को फेवर कर रहे हैं, कभी लाइट कलर को फेवर कर रहे हैं, तो फिनोटाइप को यहाँ पर ऑपरेट हो रहा है। तो आंसर फर्स्ट वाला गलत है। ये क्वेश्चन आप आंसर दीजिए, आराम से पढ़िए इस सवाल को, क्या ये पूछना चाहते हैं आपसे। तब तक मैं एक छोटा सा एक मिनट का ब्रेक ले लेता हूं, पानी पी लेता हूं। फंसिए मत राम, आराम से पढ़ें आप।
हाँ, तो क्या आंसर आना चाहिए इसका? Natural selection bring changes in allele frequency, true, सही बात है। नेचुरल सिलेक्शन एलील की फ्रीक्वेंसी में चेंज लाएगा, मान लिया आपकी बात, पर इस सवाल का जवाब क्या होगा? चलिए पढ़ते हैं, सवाल को समझने की कोशिश करते हैं। अगर ई कोलाई को ग्रो किया on lactose free medium for 20 generation, ये मान लीजिए एक पेट्री डिश है जिसको हमने कल्चर मीडिया बना के इसमें डाला हुआ है। याद रखें कि इस पेट्री डिश के अंदर लैक्टोज नहीं है, अगले ने बोला है लैक्टोज फ्री, तो ये लैक्टोज फ्री, लैक्टोज फ्री मीडियम है। 20 जनरेशंस तक इनको ग्रो किया under the presence of constant mutagen, इसके अंदर एक म्यूटाजन डाला, ठीक है भाई, म्यूटाजन डाल दिया, which produces the lac negative mutants as well as lac negative revertants। इसका मतलब है कि इसमें lac negative and lac positive दोनों टाइप के ई कोलाई इक्वल अमाउंट में है। जितने यहां पर लैक्टोज को डाइजेस्ट कर सकते हैं उतने ही ऐसे हैं जो लैक्टोज को डाइजेस्ट नहीं कर सकते इस म्यूटाजन के कारण। तो बताइए at the end it will be observed that, क्या यहां पर आना चाहिए? Sir natural selection allele frequency में चेंज लाता है, देन ये मैक्रो एवोल्यूशन कैसे है? आई मीन माइक्रो एवोल्यूशन से। अरे माइक्रो एवोल्यूशन मीरा एक्यूमुलेट होता जाएगा ना धीरे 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 धीरे, फिर वो मैक्रो बनेगा। एक बार के नेचुरल सिलेक्शन से कुछ नहीं होगा। मैक्रो एवोल्यूशन के लिए बहुत बार नेचुरल सिलेक्शन में जाएगी पॉपुलेशन।
तो हमारा ये सवाल है, एक पेट्री डिश है, उसमें लैक्टोज नहीं है, उसमें ई कोलाई ग्रो कर रहे हैं, हमने कोई म्यूटाजन डाला हुआ है और उस म्यूटाजन से बाद में लास्ट में 20 जनरेशन बाद देखा कि ऐसे बैक्टीरिया जो लैक्टोज को कंज्यूम कर सकते हैं उनका नंबर और ऐसे बैक्टीरिया जो लैक्टोज को कंज्यूम नहीं कर सकते हैं उनका नंबर इक्वल है, ये इक्वल अमाउंट में है। At the end it will observe that, ये तो क्या ही है, सवाल में ही जवाब दे रखा है, तो इसका तो कोई सेंस ही नहीं बनता मेरे ख्याल से। मोर नंबर नहीं, ये तो बकवास सवाल है। नेचुरल सिलेक्शन जीनोटाइप चेंज करेगा रियाज, आप वो ऑप्शन पढ़िए, देखिए क्या ऑप्शन में लिखा है, does not cause genetic change in individuals. जिनका सिलेक्शन हुआ है उनका जीनोटाइप थोड़ी बदल जाएगा। Capital A small A select होंगे तो ये कैपिटल ए स्मॉल ए ही तो रहेंगे, जब ये आपस में रिप्रोडक्शन करेंगे तो अगली जनरेशन में चेंजेस आएंगे, इनका थोड़ी ना जीनोटाइप बदलेगा। आप आराम से समझे। तो देखिए ये थे हमारे पास में CSIR के PYQs। अब बात आती है GATE के PYQs की, तो GATE के यहाँ पे टोटल 4 PYQs थे और उन PYQs के अंदर भी ना वही बात कर रखी है, एक्सट्रीम का सिलेक्शन हो गया, इंटरमीडिएट को निकाल दिया, इंटरमीडिएट का सिलेक्शन हो गया, एक्सट्रीम को निकाल दिया। मतलब ऐसे छोटे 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 क्वेश्चन थे, मैंने जानबूझ के नहीं लिए हैं। तो अपन अब आते हैं अपने नए सवालों के ऊपर। अब आप सीरियस हो जाएं, आपको क्वालिटी कंटेंट मिलेगा इन क्वेश्चंस के अंदर। पहला सवाल हमारा, इसका जवाब दीजिए, ऐसा कौन सा सिलेक्शन है, ऐसा कौन सा एवोल्यूशन है जिसके अंदर क्लोजली रिलेटेड पॉपुलेशंस में डिफरेंसेस एक्यूमुलेट होते हैं? चलिए इस सवाल का जवाब दीजिए थोड़ा सीरियस होकर के। ऐसा कौन सा सिलेक्शन एवोल्यूशन है, सॉरी सिलेक्शन नहीं, सिलेक्शन के सवाल चल रहे थे, इसका जवाब दें आप। Very good evening Mamta, all good. बताइए इसका क्या जवाब होगा। 3 1, आराम से पढ़ो, आराम से पढ़ लो।
क्या आंसर आना चाहिए? ये कह रहा है कि क्लोजली रिलेटेड पॉपुलेशंस है। ये मान लीजिए एक पॉपुलेशन है और ये दूसरी पॉपुलेशन है, ये दोनों पॉपुलेशन क्लोजली रिलेटेड है लेकिन इनके अंदर डिफरेंसेस आ रहे हैं, तो हो ना हो डाइवर्जेंस हुआ होगा। क्यों? क्योंकि यदि एक कॉमन पॉपुलेशन से दो पॉपुलेशंस अलग डायरेक्शन में बन जाती हैं तो दोनों में डिफरेंसेस एक्यूमुलेट होंगे, डाइवर्जेंस। देखो कन्वर्जेंट एवोल्यूशन है, उसके अंदर सेम चेंजेस आते हैं, यानी कि सेम चेंजेस आ जाएंगे, सेम करेक्टर्स। पैरेलल एवोल्यूशन है, इसमें भी सेम चेंजेस आ जाते हैं फाइनली। को एवोल्यूशन तो एक दूसरे के कारण चेंजेस के कारण आता है। करेक्ट आंसर होगा डाइवर्जेंट एवोल्यूशन। तो ये आपका बिल्कुल सही जवाब दिया आप लोगों ने, जिसका भी आया डाइवर्जेंट एवोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर टू, आराम से इसे भी पढ़ें, इसका जवाब क्या आना चाहिए देखिए, बताइए मुझे। In the past time members of species A from habitat A and species B from habitat 2 came to live in habitat 3. मान लीजिए कि ये है हैबिटाट ए, सॉरी हैबिटाट 1, ये है हैबिटाट 2 और ये है हैबिटाट 3। क्या कहना चाह रहा है? हैबिटाट ए और हैबिट, हैबिटाट 1 और हैबिटाट 2 से हैबिटाट 3 के अंदर species A and species B आ गई। तो आप ये समझिए कि दो अलग-अलग स्पीसीज एक हैबिटाट में आ चुकी है। दूसरा आगे पढ़ते हैं, whereas the, whereas some of the members of species C from habitat 3 migrated to habitat 1 and some in habitat 2। यानी कि हैबिटाट 3 से कुछ C के मेंबर्स हैबिटाट 1 में गए और कुछ C के मेंबर्स हैबिटाट 2 में गए, दो अलग-अलग हैबिटाट के अंदर चले गए। अब बताइए, मैंने आपके लिए सवाल को बहुत इजी कर दिया है, इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए।
एक प्रशांत का आया है बायोलॉजी स्टडी का, विशाल गुप्ता का, अंकिता कॉन्सेप्ट लर्निंग। समझ में आया आपको? <coughs> नेहा कौशल बिल्कुल ठीक है, छोटेलाल रियाज ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर आ गया ऑप्शन वन, बिल्कुल सही बात है, जिसने भी दिया सही दिया है, ऑप्शन वन इसका आंसर आएगा। समझ में आया आप लोगों को किस तरीके से इसको आराम से पढ़ करके छोटा क्वेश्चन बना लेना है इसको, मतलब जो इंफॉर्मेशन दे रखी है उस इंफॉर्मेशन को इजी वे के अंदर लिखना है, एंड then आप देखिए आराम से हो गया ये। Like Darwin finches many habitats, ठीक है। अगला सवाल, ये थोड़ा सा छोटा सा सवाल है बट अच्छा सवाल है ये भी। Many of the orchid species are pollinated only by their specific pollinator. This type of interaction could lead to. आपके पास में चार को एवोल्यूशन के एग्जाम्पल्स हैं, वन टू थ्री फोर, चारों के चारों को एवोल्यूशन। और मैं बता रहा हूं आपको इस तरीके के सवाल हैं, अब आप एक्सपेक्ट कर सकते हो GATE में भी और CSIR के अंदर भी। जो आप कहते हो ना कि पैटर्न चेंज हुआ है, डेफिनेटली पैटर्न चेंज हुआ है और अब वो आपसे कुछ अलग सवाल पूछ सकते हैं, तो आप इन सवालों का कलेक्शन करके रखें। ऑप्शन थ्री भी आ गया, फोर भी आ गया, वन भी आ गया, टू भी आ गया, बहुत बढ़िया। बाबू जाखड़ इन्होंने फोर दिया है, प्रशांत ने थ्री दिया है, विशाल एंड प्रदीप ने वन दिया है और विशाल ने ही टू भी दिया है। अरे वाह विशाल, आप तो थ्री और फोर भी दे दो, तो एक ही सवाल के चार जवाब नहीं होंगे। को एवोल्यूशन पढ़ाए थे, तीन टाइप के को एवोल्यूशन होते हैं। एक होता है pair wise coevolution. Pair wise coevolution वो को एवोल्यूशन होता है जो दो closely related, closely interacting species में लगता है। तो इसका सही आंसर होगा फोर्थ, पेयर वाइज। अरे नोट्स पढ़ो, guild coevolution and diffused, these two evolution are same to same evolution. Guild coevolution या डिफ्यूज्ड को एवोल्यूशन क्या होता है? जब एक स्पीसीज बहुत सारी स्पीसीज के साथ इंटरेक्शन करे। जैसे पॉलिनेशन है, एक प्लांट है, इस प्लांट को 10 स्पीसीज के इंसेक्ट पॉलिनेट करते हैं, तो इसे बोलते हैं गिल्ड को एवोल्यूशन या डिफ्यूज्ड को एवोल्यूशन। एक प्लांट में 10 स्पीसीज के अकॉर्डिंग चेंजेस आएंगे और 10 स्पीसीज में एक स्पीसीज के अकॉर्डिंग चेंज आएगा, तो ये हो गया गिल्ड को एवोल्यूशन या डिफ्यूज्ड को एवोल्यूशन। और जीन फॉर जीन को एवोल्यूशन किसमें होता है? होस्ट एंड पैरासाइट में। एक होस्ट के पास में एक पर्टिकुलर जीन होता है पैरासाइट के लिए, और एक पैरासाइट के अंदर एक होस्ट के लिए पर्टिकुलर जीन होता है। तो आपका जवाब बहुत सारों का गलत है, बहुत का क्या सबका ही गलत है। बाबू जाखड़ एक का सही है। होपफुली आपने बाबू लॉजिक से निकाला है, आपको याद था, आपने तुक्का नहीं मारा है। देखा, ये सवाल नए सवाल हैं तो आप इनके अंदर गलतियां करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेन थोड़ा सा इसको पढ़ें अच्छे से। डेली ठाकुर, अच्छा डेली ठाकुर बताइए, बर्ड्स के फीदर हैं जो किसी जमाने में उनको ठंडे टेम्परेचर से बचाने के लिए इवॉल्व हुए थे, पर आज वही फीदर्स हैं वो बर्ड्स को उड़ने में हेल्प कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि एक करेक्टर या एक अडप्टेशन है जो किसी और चीज के लिए इवॉल्व हुई थी, आज वही करेक्टर या अडप्टेशन किसी और रोल को प्ले कर रहे हैं। तो सबके आंसर टू आने चालू हो गए। तो ये एग्जाम्पल किसका है? एक्सएप्टेशन का। बिल्कुल सही बात है। तो आप तुक्का नहीं मारे, ASMR, अगर आपने थ्योरी पढ़ी होगी तो इसका सही जवाब दे दिया होता। बहुत बढ़िया, चलिए ठीक है, अच्छा है। क्या वो बाल्टी वाला एग्जाम्पल याद आया? हाँ, <laughs> बाल्टी वाला एग्जाम्पल याद आ गया था। लाए थे नहाने के लिए और उसके अंदर कचरा डालने लग गए। चलो ठीक है, कुछ तो याद आया। हाँ आप बताइए, इसको आराम से पढ़े। Bucket for bathing but used as dustbin. इसका आंसर क्या होगा?
चलिए तब तक मैं भी पढ़ लेता हूं क्या कह रहे हैं। There are three populations of a species each with ten members. अच्छा ठीक है, तीन पॉपुलेशन है, मैं कह देता हूं A population, B population and C population. सबके पास 10 10 10 मेंबर्स हैं। अब ये कह रहा है कि population A has a reproductive fitness of three units, B and C has four and five units. तो अब आपका आंसर शायद इजी हो जाएगा। तो बताइए कि यहां पर दिए गए स्टेटमेंट में से कौन से स्टेटमेंट्स है वो करेक्ट हैं, करेक्ट स्टेटमेंट कौन से हैं। Population B reaches its maximum size in few generation. B की फिटनेस फोर है, इससे ज्यादा फिटनेस तो फाइव सी की है, तो मेरे ख्याल से ए वाला ऑप्शन तो काट देना चाहिए। बी पढ़ते हैं। Population C grows the fastest and hence occupy its habitat soon. सबसे ज्यादा फिटनेस बी की है, मतलब सी की है, तो सी है वो जल्दी से रिप्रोड्यूस करके अपनी मैक्सिमम साइज तक पहुंचेगी, तो बी ऑप्शन तो सही लग रहा है मेरे को। फिर उसके बाद में कह रहे हैं कि both population A and C will grow at the same pace. A की फिटनेस थ्री है, सी की फिटनेस फाइव है, तो दोनों सेम पेस के साथ कैसे ग्रो कर सकती है, ये भी गलत है। देन उसके बाद में डी में लिखा है कि population A needs more time to reach it highest population size. A की फिटनेस सबसे कम है तो ए को सबसे ज्यादा टाइम लगेगा। ए से ही तीन ऑप्शन कैंसिल हो गए। अरे वाह मीरा, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। हाँ बिल्कुल सही बात है, ए से ही तीन ऑप्शन हो गए, तो थर्ड इसका आंसर आएगा, बिल्कुल थर्ड आंसर आएगा। अब देखो आप लोगों में से जो भी, जिन्होंने भी आंसर टू दिया है या आंसर वन तो किसी ने नहीं दिया, आंसर टू दिया है, मैं आपको एक सिंपल सी चीज बताना चाह रहा हूं, आप बिल्कुल नाराज मत होना इस चीज को लेकर के, बुरा भी मत मानना और सुनकर के इंप्रूवमेंट करने की कोशिश करना। जब तक पुराने सवाल चल रहे थे तब तक आपके आंसर्स सही भी आ रहे थे और सबके आ रहे थे।
अभी जैसे ही नए सवाल आने चालू हुए हैं, एक तो आंसर देने वाले कम हो गए हैं, दो चार लोग हैं जो आंसर दे रहे हैं और उनमें से भी ज्यादातर गलत आंसर दे रहे हैं। अभी तीन या चार सवाल हुए हैं, उसमें से भी आप देख लो दो तीन सवाल आपके गलत हो रहे हैं। इसका सीधा सीधा मतलब ये निकलता है कि सीरियसनेस नहीं है। आप लोग कौन सा मटेरियल कंज्यूम कर रहे हो, थोड़ा सा उसके ऊपर ध्यान दो। ये जो सवाल मैंने नए बनाए हैं वो भी मैंने अपन ने जो पढ़ा है उसी में से बनाए हैं। इसका मतलब आपने वो भी नहीं देखा है पूरा का पूरा। अगर वो भी देख लेते तो भी ये सवाल सही होते। अच्छा, अगर आपने वो देखा है तो आप उसको अप्लाई नहीं कर पा रहे हो, इसलिए आपके सवाल के जवाब सही नहीं आ रहे हैं। तो मैं आपको बस एक ही बात समझाना चाहूंगा कि सही कंटेंट सही तरीके से कंज्यूम करिए। आप लोग सही जगह पर नहीं जा पा रहे हैं तो थोड़ा सा मेहनत कर लो। ऐसे थोड़ा सा नए सवाल आए और आपके आंसर आने गलत हो गए, ये तो सही बात नहीं है आप लोगों के लिए, ठीक है। अगला सवाल बी एंड डी होना चाहिए था। हाँ, ये भी इस बात सही है, आ, मेरी मिस्टेक है, इसका आंसर बी एंड डी होगा, मैं चेंज कर दूंगा, इसको डी होना चाहिए। आ, कोमल थैंक यू। हाँ नहीं, शेखर अहमद ये मेरा गलत है, बी एंड डी होगा, बी एंड डी सही होगा। बाबू जाखड़ बिल्कुल सही है, बी एंड डी होगा, ठीक है। ये सवाल वापस से एक बहुत अच्छा सवाल है, नहीं आएगा, आ, नहीं आएगा Shekhar Ahmed, B and D आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चार बर्ड स्पीसीज है, इन चारों बर्ड स्पीसीज में कुछ कंडीशंस फॉलो हो रही हैं। आप आराम से सोच के बताएं कि क्या होगा यहां पर, इसका आंसर क्या आना चाहिए। पढ़िए इसमें क्या लिखा हुआ है एंड देन आई होप आप इसका सही जवाब दे पाएंगे। हमने एक टॉपिक पढ़ा था ऑर्किड प्लांट्स के लिए, ये उसी को मॉडिफाई करके बनाया गया है, तो आप इसको पढ़ें, क्या ये पूछना चाह रहा है।
चार स्पीसीज हैं पी क्यू आर एस। पहली स्पीसीज में एक कंडीशन फॉलो होती है कि फीमेल्स ब्रीडिंग से पहले ही नेस्ट बना लेती हैं, बिफोर ब्रीडिंग, और ये स्पीसीज मोनोगेमस है, यानी एक ही मैटिंग पार्टनर के साथ मैटिंग होती है। नेस्ट है वो भी बन के रेडी हो जाता है मैटिंग से पहले, ब्रीडिंग सीजन से पहले, और इस स्पीसीज में मोनोगेमस कंडीशन है तो बहुत जल्दी मैटिंग भी हो जाती है। दूसरी स्पीसीज है कि males acquire nest of other bird species and this species is monogamous. Males हैं वो दूसरे स्पीसीज से कंपटीशन करके, लड़ाई झगड़ा करके, थोड़ा सा उनके साथ में आ, फाइट करके उनके नेस्ट को एक्वायर करते हैं और उसके बाद ये स्पीसीज मोनोगेमस है। तीसरा option, males make nest after mating. जब मेटिंग हो जाती है उसके बाद में मेल्स हैं वो नेस्ट बनाना चालू करते हैं और ये स्पीसीज पॉलीगेमस स्पीसीज है। और फीमेल्स हैं वो अबेंडेंड नेस्ट यानी कि दूसरे बर्ड्स के छोड़े हुए नेस्ट को सर्च करती है और ये स्पीसीज है वो भी पॉलीगेमस स्पीसीज है। अब कहा गया है कि इन चारों स्पीसीज के अंदर रिप्रोडक्टिव सक्सेस में डिफरेंस है, तो बताइए कौन सा वाला ग्राफ है इनकी रिप्रोडक्टिव सक्सेस में वेरिएंस को रिप्रेजेंट कर रहा है। ग्राफ को कैसे रीड करना है मैं आपको वो भी बता देता हूं। ग्राफ ये कहना चाहता है कि जैसे ए ग्राफ की जो भी स्पीसीज होगी, पी क्यू आर एस जो भी होगी, इस स्पीसीज में रिप्रोडक्शन बहुत जल्दी चालू हो जाएगा, जब थोड़े से मेंबर्स होंगे तभी रिप्रोडक्शन हो जाएगा। बी स्पीसीज के अंदर रिप्रोडक्शन तब चालू होगा जब मेंबर्स का नंबर बढ़ेगा, यानी कि ग्राफ जहां से चालू हो रहा है उससे पहले जितने भी मेंबर्स होंगे उनमें रिप्रोडक्शन नहीं होगा। इसका मतलब वो मेंबर्स बिना रिप्रोडक्शन के रहेंगे। यानी कि फर्स्ट ग्राफ में इतने मेंबर्स हैं वो बिना रिप्रोडक्शन के हैं, सेकंड ग्राफ में यहां से लेके यहां तक के मेंबर्स बिना रिप्रोडक्शन के हैं, सी ग्राफ में इतने मेंबर्स हैं जो रिप्रोडक्शन नहीं कर पाएंगे, और डी ग्राफ के लिए इतने मेंबर्स होंगे जो रिप्रोडक्शन के बिना होंगे, बाद में रिप्रोडक्शन होगा। तो बताइए कि इसमें सही ऑप्शन कौन सा आएगा।
एक जवाब आया है बाबू जाखड़ का ऑप्शन वन। सोचिए बाबू जाखड़, आपने किस बेसिस पे आंसर निकाला है? आप प्लीज अपना ओपिनियन बताइए कि आपने क्या सोच के ए ऑप्शन दिया है। बायोलॉजी स्टडी है, इन्होंने भी ए ऑप्शन दिया है। विशाल गुप्ता ने भी ए दिया है, फर्स्ट आंसर दिया है। तो आप प्लीज जो ऑप्शन ए दे रहे हैं थोड़ा सा आप समझाएंगे कि आपने क्या सोच के आंसर ए दिया। शुभम का भी ए आया है, फर्स्ट आंसर आया है, मतलब आंसर वन वाले ही आ रहे हैं। सर थ्री भी हो सकता है, बायोलॉजी चेक करेंगे अपन, थ्री का, थ्री का अपन चेक कर लेंगे, कोई बात नहीं, आपको अगर थ्री भी लग रहा है अपन थ्री भी चेक करेंगे। चलिए तो अपन डिस्कस करते हैं इसको, क्या ये सवाल बोलना चाह रहा है। ऑप्शन ए कहता है कि फीमेल्स है वो ब्रीडिंग से पहले ही नेस्ट बना लेती हैं, नेस्ट बन गया है और ये स्पीसीज मोनोगेमस स्पीसीज है। इसका मतलब ये हुआ कि इस स्पीसीज के अंदर रिप्रोडक्शन में टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि यहां एक मेल या एक फीमेल एक ही पार्टनर के साथ में मैटिंग करती हैं, तो यहां कोई सेक्सुअल सिलेक्शन नहीं है, यहां कोई टाइम नहीं लगेगा कि मेट को सेलेक्ट करना है, कोई चॉइस, कोई सिलेक्शन प्रेशर कुछ नहीं है। इसका मतलब इसमें फास्टेस्ट रिप्रोडक्शन होगा, फास्टेस्ट रिप्रोडक्शन कि रिप्रोडक्शन में कोई टाइम नहीं लगेगा, मैट अवेलेबल है, नेस्ट अवेलेबल है, कोई टाइम नहीं लगेगा। अब डी को, एस को पढ़ते हैं। एस कह रहा है कि फीमेल्स हैं वो खाली छोड़े हुए घोंसलों को सर्च करती है। अब आप सोचेंगे कि भाई कोई भी बर्ड अपना घोंसला छोड़ के क्यों जाएगा? तो एक तो फीमेल्स हैं वो पहले पूरे एरिया में सर्च करेंगी कि कोई घोंसला खाली है क्या, और ये स्पीसीज पॉलीगेमस और है, चाहे वो पॉलीएंड्री हो या पॉलीगाइनी हो वो बाद की बात है, लेकिन ये स्पीसीज पॉलीगेमस है, तो इस स्पीसीज के अंदर मैटिंग पार्टनर को सेलेक्ट करने में टाइम लगेगा, चॉइस एंड सिलेक्शन प्रेशर वाला कॉन्सेप्ट होगा, और एक फीमेल घोंसला ढूंढेगी कि कोई खाली घर मिल जाए उसको, तो इस कंडीशन में मैक्सिमम टाइम लगेगा रिप्रोडक्शन होने में, maximum time taken in reproduction. तो होने वाला क्या है कि जब तक बहुत सारे मेंबर्स नहीं होंगे तब तक पॉपुलेशन की साइज बढ़ेगी नहीं। ज्यादा मेंबर्स होंगे तब जाकर के ज्यादा में से किसी को खाली घर मिल जाएगा और किसी का सिलेक्शन हो जाएगा, मैटिंग हो जाएगी। तो सबसे ज्यादा टाइम टेकन है डी को, मतलब ये एस को, स्पीसीज को। इसका मतलब एस स्पीसीज के अंदर बहुत सारे मेंबर्स होंगे तब जाकर के मैटिंग होगी। तो डी ग्राफ आएगा एस का और ए ग्राफ आएगा पी का, ये दो तो फिक्स हो गए। <coughs> सॉरी, अब जो ऑप्शन आ, मतलब बी और सी में कंफ्यूजन है, क्यू एंड आर में कंफ्यूजन है, अपन उसकी बात करते हैं। क्यू के अंदर क्या हो रहा है कि मेल एक्वायर करते हैं नेस्ट को दूसरे बर्ड से और ये स्पीसीज मोनोगेमस है। इसका मतलब मैटिंग पार्टनर तो अवेलेबल है, मोनोगेमस है तो मैटिंग पार्टनर तो मिल जाएगा, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब खाली मेल को दूसरे स्पीसीज या दूसरे का घोंसला एक्वायर करना है, टाइम तो लगेगा बट उतना नहीं लगेगा। आर के अंदर देखिए, एक तो ये स्पीसीज पॉलीगेमस है, उसके बाद में मेल्स हैं वो मैटिंग करने के बाद में नेस्ट बनाना चालू करेंगे। इसका मतलब इसमें लेस टाइम लगेगा और इसमें मोर टाइम लगेगा। मोर टाइम, सबसे ज्यादा टाइम किसमें लगेगा और सबसे कम टाइम किसमें लगेगा वो तो पहले से था। जो दो ऑप्शन में आपको कंफ्यूजन चल रहा था उसको आप ऐसे समझ लीजिए। तो ये होगा ग्राफ क्यू का और ये होगा आर का, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन वन हमारा। अभी समझ में आया बायोलॉजी स्टडी आपको और बाकी लोगों को भी। Second and fourth option eliminate हो गए। अब मैंने देखो वो तो देखा नहीं कि सेकंड एंड फोर्थ, हाँ ये तो एलिमिनेट हो जाएंगे। ऑप्शन वन एंड ऑप्शन थ्री के अंदर कंफ्यूजन था, होपफुली अभी आपको समझ में आया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which type of the following, which of the following type of natural selection leads to reduce the phenotypic variance? इनमें से कौन सा है जो फिनोटिपिक वेरिएंस को रिड्यूस करेगा? फिनोटिपिक वेरिएंस मतलब, मतलब ऐसे है कि पॉपुलेशन के अंदर सपोज करो कि एक फिनोटाइप तो है वो रेड कलर है, एक फिनोटाइप है वो पिंक कलर है, एक फिनोटाइप है वो व्हाइट कलर है, ऐसे करके। तो अभी तो फिनोटाइप में बहुत ज्यादा डिफरेंस है और एक सिलेक्शन ऐसा है जो इस फिनोटिपिक वेरिएंस को कम कर देगा। बताइए कौन सा होगा? इस सवाल का जवाब दीजिए आप। डायरेक्शनल सिलेक्शन, फिनोटिपिक वेरिएंस को कम कौन सा करेगा? नहीं, इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन वन, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। याद करें आप, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन के अंदर हमने पढ़ा था this type of selection reduce the phenotypic variance in the population. कैसे देखिए, जब कभी भी ये सिलेक्शन स्टेबलाइजिंग नहीं, हाँ ऑप्शन टू नहीं आएगा, डायरेक्शनल सिलेक्शन नहीं आएगा, नैरोइंग द फिनोटाइप, बिल्कुल शेखर अहमद ने बता दिया, शेखर अहमद ने बिल्कुल सही बता दिया। जब फिनोटाइप नैरो हो जाएंगे, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन लगेगा तो वेरिएंस नहीं आएगा। इस तरीके का सिलेक्शन जब लग जाता है तो पॉपुलेशन में से वेरिएशन है, वेरिएंस कम होगा, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन आएगा। डायरेक्शनल सिलेक्शन और डिसरप्टिव सिलेक्शन इसका आंसर नहीं होगा। वेरिएंस कम हो जाएगा और एक वैल्यू है वो फिक्स हो जाएगी। समझिए बात को आप। अब आप ऐसे समझो कि मान लो कि एक पॉपुलेशन के अंदर जो मीन वेरिएंस है वो 1.8 है, और यदि आप डायरेक्शनल सिलेक्शन मान के चल रहे हो तो अभी मीन वैल्यू मान लो 2.2 हो गई, बढ़ गया वेरिएंस। और यदि आप डिसरप्टिव सिलेक्शन मान के चल रहे हो तो आप कहोगे कि इस तरीके से दो वैल्यूज आने लग गई हैं, तो वेरिएंस बढ़ भी गया है, वेरिएंस घट भी गया है, वेरिएंस कम हो गया, रिड्यूस हो गया, मतलब वही आ गया, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन आएगा इसका आंसर। ठीक है, ये सवाल ट्रिकी था, दिमाग लगाना है अपने को इसके अंदर। चलिए एक और सवाल के ऊपर आते हैं अपन। ये सवाल भी काफी अच्छा है, इसका जवाब क्या आएगा आप लोग बताएं प्लीज, क्या होना चाहिए इसका answer. Following are the properties of different types of selection, read them carefully. ठीक है, पहला selection, it causes a narrowing of phenotype seen in a population. ये देखो, अभी जो हम बात कर रहे थे वही हो गया। ये सिलेक्शन क्या करता है, पॉपुलेशन में फिनोटाइप को नैरो कर देता है, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। दूसरा कह रहा है कि most often occur during environmental changes और पॉपुलेशन माइग्रेट टू न्यू एरिया, ये डायरेक्शनल सिलेक्शन आ जाएगा। It lead to sympatric speciation, एक ही जगह रहते रहते दो स्पीसीज बन जाती है। Very good evening Neetu Saini. तो ये हो जाएगा डिसरप्टिव। तो भाई स्टेबलाइजिंग, डायरेक्शनल एंड डिसरप्टिव, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन वन, बिल्कुल सही बात है, सबका सही है। Next question, in a given habitat three plant species are growing, following are some given condition with them, read them carefully. पढ़ो भाई, केयरफुली पढ़ो। बस बढ़िया, बहुत बढ़िया, इस सवाल का जवाब आपका आया। अब नेक्स्ट सवाल पे आओ, क्या आना चाहिए इसका आंसर। स्पीसीज ए में इंसेक्ट केवल तभी पॉलिनेट करेंगे जब फ्लावर के पास में हाई नेक्टर होगा एंड स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस होगी। ठीक है भाई। स्पीसीज बी में इंसेक्ट पॉलिनेशन को अवॉइड कर देंगे यदि फ्लावर के पास में हाई नेक्टर हुआ और लो नेक्टर हुआ। इसका भी फर्स्ट आ रहा है क्या? और स्पीसीज सी में इंसेक्ट पॉलिनेशन तभी होगा, उन्हीं प्लांट्स का होगा जिनके पास में हाई नेक्टर और लो फ्रेग्रेंस होगी। सर कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल सही हूं राजीव जी, आप बताएं आप कैसे हैं? ऑप्शन थ्री सिद्धार्थ को भी लग रहा है और कोमल को भी लग रहा है और प्रशांत को भी लग रहा है, तो सारे लोग ऑप्शन थ्री देंगे। अब ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही बात है। अब देखो कैसे कितना सिंपल अच्छा सवाल था। यहां पर ना दो करेक्टर्स के ऊपर सिलेक्शन लग रहा है, नेक्टर के ऊपर और फ्रेग्रेंस पे। दो अलग अलग करेक्टर हैं, दो अलग अलग जीन इनको कंट्रोल करेंगे, मतलब जीन्स अलग अलग कंट्रोल करेंगे। पहला ऑप्शन कह रहा है कि इंसेक्ट पोलिनेशन तभी करेंगे जब हाई नेक्टर होगा। हाई नेक्टर तब होगा जब एक्सट्रीम, मान लो कैपिटल ए कैपिटल ए है, और जब स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस होगी, ये तभी पॉसिबल है जब एक एक्सट्रीम होगा। तो ये तो हो गया डायरेक्शनल सिलेक्शन। मेरी बात समझ में आ रही है? डायरेक्शनल सिलेक्शन हो गया ये। ऑप्शन बी कह रहा है कि इंसेक्ट उन प्लांट्स को अवॉइड कर देंगे जिनके पास में या तो हाई नेक्टर होगा या लो नेक्टर होगा, मतलब उनको मीडियम मॉडरेट चाहिए। सिद्धार्थ बिल्कुल सही कह रहे हैं, तो ये हो जाएगा स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। <coughs> सॉरी। तीसरा कह रहा है कि इंसेक्ट उन्हीं प्लांट्स का पॉलिनेशन करते हैं जिनके पास में हाई नेक्टर होता है। हाई नेक्टर कब होगा? जब कैपिटल ए कैपिटल ए होगा, और लो फ्रेग्रेंस कब होगी? जब स्मॉल बी स्मॉल बी होगा। इसका मतलब एक करेक्टर का हाई वाला करेक्टर एक्सट्रीम है उसको सेलेक्ट किया जा रहा है, दूसरे का लो वाला है उसको सेलेक्ट किया जा रहा है। ये भी किसका एग्जाम्पल होगा? डायरेक्शनल सिलेक्शन का। तो ऑप्शन थर्ड वाला है वो बिल्कुल सही है। आया समझ में? बिल्कुल इजी सवाल था, ट्रिकी सवाल था। ऐसे सवाल आपको एग्जाम में और मिल सकते हैं, तो बस आप इन सवालों को थोड़ा सीरियसली लें। आई थिंक लास्ट क्वेश्चन है ये। When males are subjected to strong sexual selection than females, तो which of the following statement could be true? Males के ऊपर ज्यादा सिलेक्शन लग रहा है, यानी कि मेल्स है उनको ज्यादा टेंशन है, तो बताइए अब क्या होने वाला है। अरे तो ये थैंक्स कैसे आ गया? चलिए बताइए इसके अंदर। सर ये क्वेश्चन पार्ट सी में आते हैं ऐसे? हाँ, पार्ट सी में भी आएंगे, पार्ट बी में भी आएंगे। मैं आपको सारे टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊंगा। बताइए इसका आंसर क्या होगा? मेल को ज्यादा टेंशन है तो मेल के पास में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स होंगे। मेल्स हैव द चॉइस, नहीं फीमेल के पास चॉइस होगी। Male have to provide parental care, ना मेल को तो खाली जीन देंगे। बिल्कुल सिद्धार्थ, बैटमैन्स प्रिंसिपल है, आप याद करें। और males have no variance, male की वेरिएंस ज्यादा होगी रिप्रोडक्टिव सक्सेस के अंदर। तो बस ये हमारा थर्ड आंसर बिल्कुल सही है। थैंक यू सो मच भाई, आप लोग जुड़े रहे मेरे साथ में लास्ट तक और पढ़ते रहिए आराम से, सबके साथ में शेयर करते रहिए। और टेलीग्राम जो है ग्रुप वो ज्वाइन कर लो, वहां पर अपन बिल्कुल इधर उधर की बातें नहीं करते हैं, ना कोई फालतू का प्रमोशन करते हैं, वहां सिर्फ और सिर्फ डाउट्स डिस्कशन होते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा है। आप टेलीग्राम का देखो ये लिंक है विज्ञान कक्षा, आप टेलीग्राम ज्वाइन करिए, वहां पर आप अपने डाउट्स भी भेज सकते हैं और दूसरों के डाउट्स भी सॉल्व कर सकते हैं। तो इतना आप अच्छे से करें भाई। थैंक यू सो मच, जल्दी मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you, thank you, thank you.
हाँ शेख शेखर अहमद, आपने बहुत अच्छे सवालों के जवाब दिए, आपके काफ़ी कॉन्सेप्ट्स भी अच्छे हैं, आपने सही सवाल भी दिए। राजीव, विज्ञान कक्षा नाम है, देखो नीचे आपको विज्ञान कक्षा दिखाई दे रहा होगा, आप उसके ऊपर सर्च करिए विज्ञान कक्षा, है ना, और ऐसा लोगो आएगा अपना, ज्वाइन कर लीजिए। Thank you, good night, thank you very much everyone.